हेलो फ्रेंट्स, कैसे हैं आप सभी, आप सभी का जनता क्रेशन में स्वागत है दोस्तो आप सभी का भूत भूत धन्यवाद, आपने हमारी पिछली वीडियो को इतना प्यार और सहयोग दिया हमें आगे भी यही आशा है कि आपका प्यार और सहयोग हमें ऐसे ही मिलता रहे है दोस्तो अगर आप रोज का खाना खा के बोर हो गए हैं तो आज हम आपके लिए लाए हैं बहुत ही स्वादिश रेसिपी जो कि बहुत ही असानी से बन जाती है और बहुत ही जल्दी बन जाती है वो रेसिपी है पोहा यह एक नाच्टा रेसिपी है यानि ब्रेकफास्ट रेसिपी है पोहा बनाने के लिए हमें सामगरी चाहिए पोहा दो कप, मुफली के दाने आदा कप, आलू एक, राई एक चमच, कड़ी पत्ता, खाने योग्य तेल, नमक स्वादनुसार, हल्दी पॉडर आदा चमच, नीमु का रास, देख बड़ा प्यार, दो बड़े टमाटर, लाल मु इसे पहले पोहा लेंगे और उसे चनी में डाल के अच्छे से दो लेंगे, अब एक पैन लेंगे, उसमें घी गरम करेंगे, घी गरम होने के बाद उसमें मुफली के दानों को डाल कर रोस्ट करेंगे देखे बिलकुल इसी तरह से इन्हें रोस्ट करना है मुफली गोल्डन ब्राउम हो गई है अब हम इने फार निकाल लेंगे देखिए अब मुफली तयार हो गई है अब आलू लेंगे आलू को छोड़े चोड़े पीशों में कट कर लेंगे और डीप प्राइ करेंगे आलू गोल्डन ब्राउम हो गई है अब आलू को भी भार निकाल लेंगे अब एक कड़ाई लेंगे उसमें तेल गरम करेंगे तेल गरम होने के बाद उसमें राई डालेंगे और चटकने देखके राई के चटकने के बाद उसमें कड़ी पत्ता डालेंगे अब हरी मिल्च और अद्रक डाल कर भूनेंगे अब प्यास डालेंगे और ब्राउन होने तक भूनेंगे यह अब प्यास भून गई है अब इसमें आधे टमाटर डाल देंगे और भूनेंगे अब फल्दी पाडर और मिर्श डालेंगे देखे मसाला भून गया है अब इसमें पोहा डालेंगे और अच्छे से मिलाएंगे एक से दो मिनट के लिए बूनेंगे दोस्तों है ना ये मज़ेदार रेसिपी जो आप नाश्टे में कभी भी कहीं भी असानी से बना सकते हैं अब नमक डालेंगे और मिलाएंगे अब भूनी हुई मुफली और तले हुए आलू मिलाएंगे और कटे हुए टमाटर मिलाएंगे अब नीमबू का रस मिलाएंगे नीमबू का रस अपने स्वाल अनुसार मिलाएंगे देखे पोहा बनकर तयार हो गया है कितना अच्छा कलर आया है अब पोहे को नमकिन के साथ सर्फ करेंगे दोस्तों हमारी फिछली वीडियो को देखने के लिए नीचे दिये गए लिंक पर क्लिक करें